साल दो हजार चौबीस का सबसे बड़ा और भयंकर पहला सूर्य ग्रहन साल दो हजार चौबीस में आठ अप्रेल को लगने जा रहा है दोस्तों इस ग्रहन के दौरान बहुत सारी घटनाएं घटित होगी और कुछ राश्य योयो पर इस अच्छा प्रभाव होगा और कुछ राश्य वालों पर इसका नकारात्मक असर रहेगा तो आज की वीडियो में हम उन चार अच्छी राश्यों के बारे में बताने वाले हैं क्योंकि सूर्य ग्रहन के दौरान चार ग्रह भी वक्री अवस्था में रहेंगे वही ये सूर्य ग्रहन काफी भयंकर होने वाला है लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृप्या सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हमारे चैनल पर अपलोड होने वाली वीडियो का अपडेट मिलती रहें क्योंकि ये काफी लंबा सूर्य ग्रहन रहने वाला है दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि 8 अप्रैल को पढ़ने वाला सूर्य ग्रहन सभी राशियों पर अपना अलग-अलग प्रभाव डालने वाला है इस सूर्य ग्रहन के बाद इन चार राशियों की चमकेगी किस्मत साथ ही साथ इन चार राशियों को होगा बड़ा नुकसान दोस्तों आपको बता दें ये जो सूर्य ग्रहन 8 अप्रैल को लग रहा है ये बहुत ही दुरलब संयोग में है इसलिए दोस्तों कुछ राशियों की किस्मत इस सूर्य ग्रहन के बाद चमकने वाली है और कुछ राशियों को बड़ा नुकसान जहिलना पड़ सकता है परंतु सभी राशियों में से चार राशियां ऐसी हैं जो की काफी ज्यादा भाग्यशाली होने वाली है और उनको करोडों का धन मिलने वाला है यानि वह करोड़ पती बनने वाली है और धन से माला माल होने वाली है दोस्तों सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में लिख दें ओम नमा, शिवाय हर हर महादेव भगवान शिव की कृपा से आपके उपर सूर्य ग्रहन का कोई भी असर नहीं होगा, सूर्य ग्रहन आपका बाल बांका भी नहीं कर पाएगा, भगवान शिव के लिए एक लाइक जादा प्रभाव देखने को मिलेगा, जैसे कि तूफान, भूकंप जैसी प्राकृतिक आपदाएं हो सकती हैं। ग्रहन काल का सूतक, काल का समय और ग्रहन काल में बढ़ती जाने वाली उन महत्वपूर्ण सावधानियों के बारे में आपको बताएंगे, इसके साथ ही दोस्तों उन सभी अशुभ कारियों के बारे में भी बताएंगे, जो वर्जित रहता है और जो करने योग्य नहीं है दोस्तों, ग्रहन काल के दौरां आपको क्या-क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए अगर आप ऐसा करते हैं तो दोस्तों आपको निश्चित तोर पर इसका शुब ह परिणाम देखने को मिलेगा और साथ ही साथ अपने जीवन में चलिया रही किसी भी प्रकार के कष्ट और समस्याओं से आप छुटकारा पा सकते हैं, तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले, अगर आप भी चाहते हैं महादेव की कृपा आप पर और आपके पूरे परिवार पर रहे, तो इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करे और कमेंट में ओम नमह शिवाय भगवान शिव की जय लिखना ना भूले दोस्तों, इस सूरिग रहन का अशुभ प्रभाव इन आठ राशियों पर देखा जा सकता है, और वही शुभ प्रभाव भी कुछ राशियों पर रहेगा, दोस्तों, सूतक काल दौरान, बच्चे और रोगी, जो बीमार अवस्था में पड़े हुए हैं, इन्हें छोड़कर अन्य किसी को भी भोजन नहीं करना चाहिए, इस दौरान खान-पान के पदार्थ में तुलसी दल रखना चाहिए, साथ ही साथ दोस्तों, इस समय गर्भवती महिलाओं को पानी के अलावा कुछ भी सेवन नहीं करना चाहिए, उनको घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए, यानि जब तक ग्रहन पड़े, उनको बिल्कुल बाहर नहीं निकलना चाहिए, यहां तक की चौखट और दहलीज भी नहीं लांग चाहिए, साथ ही सुई चाकू छुरी का इस समय, यानि जो धार व खाना खाना है ना ही सोना है दोस्तों, ग्रहन काल में आपको काफी महत्वपूर्ण सावधानिया बरतनी चाहिए, तोर पर कोई भी ग्रहन का सूतक काल लगता है, दोस्तों खासकर साल दो हजार चौबीस का, ये पहला सूर्य ग्रहन लग रहा है, और इसका प्रभाव बारह की बारह राशियों पर देखा जा सकता है, लेकिन खासकर दोस्तों, ये जो चार राशियां है, ये बहुत ही भाग्यशाली थाबित होने वाली है, इनको धन का अमबार मिलने वाला है, यानि धन का खजाना मिलेगा, साथ ही साथ यह करोडपती भी बनने वाले हैं जरूरत मंद लोगों को दोस्तों इस सूर्य ग्रहन में दान करना आप के लिए शुभ माना जाएगा सूतक काल में कोई भी शुभ कार्य बिल्कुल नहीं कर सकते और ग्रंथों के अलावा सूतक काल में पूजा पाठ और देवी देवताओं की मूर्ती को भी छुणा वर्जित है इस दोरान कोई भी शुभ काम बिल्कुल ना करें ऐसा करना अशुभ माना जाता है दोस्तों सूर्य ग्रहन में अशुभ प्रभाव से बचने के लिए आपको अपने जीवन में महत्वपूर्ण मंत्रों का भी आपको जाप करना चाहिए जैसे कि महामरित्युन जै मंत्र ओम नमह शिवाए इस मंत्र का जाप करें से आपको काफी फाइदा होगा इस दोरान आप दान कर सकते हैं जैसे कि अनाज वगेर है और दोस्तों इसमें तुलसी के पत्ते का सेवन कर सकते हैं दोस्तों साल दो हजार चौबीस का यह लगने वाला सूर्य ग्रहन आपके जीवन में काफी ज्यादा प्रभाव डालने वाला है और यह आपके जीवन में पैसे से जुड़े धन से जुड़े कोई भी समस्याएं हो आपको छुटकारा मिल जाएगा परन्तु यह सूर्य ग्रहन हमारे देश के लिए काफी महत्व पूर्ण रहने वाला है तो दोस्तों चलिए अब हम जान लेते हैं एक-एक करके सभी राशि में जो सबसे पहली राशी आती है वह है व्रिशब राशी दोस्तों व्रिशब राशी वाले जातकों की अगर बात करें तो यह इनके लिए बहुत महत्वपूर्ण सूर्य ग्रहन रहने वाला है इस सूर्य ग्रहन में व्रिशब राशी वालों को शुभ परिणाम प्राप् और किसी नौकरी के लिए किया गया, आवेदन आपको सफलता दिला सकता है, व्रिशब राशिवाले जातकों के लिए यह समय बहतरीन साबित होगा, सामाजिक स्थिती मजबूत होगी, लोगों से आपका मेल मिलाप होगा, लोग प्रियता आपकी बढ़ेगी, लोगों के प्र अगर आप अपने व्यवसाय में पैसा लगाना चाहते हैं, तो आपके लिए यह समय बहुत ही अच्छा और सफलता दिलाने वाला समय कहां जा सकता है, आपको धन दौलत की प्राप्ती होगी, आप कई प्रकार के शुभ कार्य करने की कोशिश भी कर सकते हैं, आपकी अपने आपको स्थापित करने में सफलता हासिल करेंगे, इस लिस्ट में जो अगली राशी आती है, वह है कन्या राशी, जी, हाँ दोस्तों, दोस्तों, बैंक से लोन आपको मिल सकता है, साथ ही साथ आप अपने स्वास्थे का विशेश ध्यान रखें, और दोस्तों, अच अमीन जायदात से जुड़े मामले में फैसला आपके पक्ष में आएगा, आपकी आर्थिक स्थिती, कन्या राशी वालों मजबूत होने वाली है, राजनीती से जुड़े लोगों को बहुत लाब होने वाला है, उच्चपद की प्राप्ति शक्ती है, और आपको किसी पार प्रशियाती है, वह है मिथुन, राशी, तो मिथुन राशी वाले जातकों के खर्चों में थोड़ी सी वृध्धी देखने को मिल सकती है, लेकिन आपको अचानक से कहीं से धन का भी लाब हो सकता है, जो कि आपकी आर्थिक स्थिती को मजबूत या सुधारने में काफी अ आपके लिए यह महत्वपूर्ण ग्रहन रहने वाला है, अशुभ प्रभाव से बचने के लिए आपको ओम नम शिवाय मंत्र का जाप भी करना चाहिए, साथ ही साथ यह समय आपके लिए नए अवसरों को लेकर आ रहा है, आपके अपने स्वास्थ्य को लेकर भी थोड़ा सा चिंतित रहना पड़ सकता है, वहीं दोस्तों, यहां पर कुछ समस्याएं आपको परेशान कर सकती हैं और उन समस्याओं से आप बाहर भी निकल सकते हैं, आपको अपने पिता का आशीरवाद प्राप्त होगा, यहां पर आपको शुभ परिणाम लाभ दायक कहा जा सकता अगली जो राशी है दोस्तों, वह है सिंह राशी वाले जातकों को इस ग्रहन के दौरान बेहत सावधान रहने की आवश्यक्ता है, साथ ही साथ इनको धन से संबंधित चीजों का लाभ होने वाला, अगर आप पैसा कहीं लगाते हैं जैसे लौटरी सत्ता शेयर मार्केट म तो आपको लाप मिलेगा, साथ ही साथ दोस्तों, आपको आमदनी में डबल मुनाफा होगा, अगर किसी से मन मुटाव चल रहा है तो आपके रिष्टे तूट सकते हैं, परिवार के लोगों का भी ध्यान आपके उपर भी बैठ सकता है, परिवार की जिम्मेदारियां आप पर भी बैठ सकती हैं, समझने का प्रयास करें और सूर्य ग्रहन के प्रभाव से आपकी वित्तीय स्थिती पर भी प्रभाव पढ़ सकता है, जो कि आपकी आर्थिक स्थितियां सुधारने में सहायता करेगा, आपको किसी भी प्रकार का बदलाव या फिर किसी भी प्रकार क दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों, इस समय आप अपनी वाणी पर नियंत्रण करें। यहां पर अगर हम अगली राशी की बात करें, तो अगली राशी रहने वाली है धन, राशी। जी हां, दोस्तों, इसे ग्रहन का जो प्रभाव है वह धनुराशी वालों पर रहेगा। आप अपनी संतान को लेकर चिंतित हैं, लेकिन संतान की तरक्की से आपका मन प्रसन रहेगा। वाद संबाद भी आपका लोगों के साथ होगा। आपके वरिष्ठ अधिकारी या जिन लोगों से प्रोफेशनल संबंध है, उनसे संबंध बनाए रखने की ज बिल सकता है। यहां तक की किसी गुप्त धन के चलते आप करोणपती बन सकते हैं। पूजा पाठ में आपका मन लगेगा दोस्तों, धनू राशिवालों, आप अपने सुख सुविधाओं के साथ धन, एश्वरिया में धन, दौलत में भी व्रिध्ध करते नजर आ रहे है समाज में मां प्रतिष्ठा बढ़ेगा। तो दोस्तों, साल दो हजार चौबीस में लगने वाला यह सूर्य ग्रहन है। आपके लिए काफी ज्यादा महत्त पूर्ण रहेगा। दोस्तों, अगली राशि जो है, जिनको सावधानियां बरतनी है, वह है मकर राशिय। आपक कि आपको रुख हुआ फंसा हुआ धन मिलने के योग्ये बन रहे हैं। धन दौलत में वृद्ध होगी, आपके धन में आयमें बढ़ोतरी हो सकती है। लोगों के बीच आपकी लोग प्रियता बढ़ेगी। सोच समझ कर कार्य करें। और वैवाहिक जीवन भी खुश मन व हो सके उतना जाब करिए दोस्तों। आपको इस समय और कुछ भी नहीं करना है। सिर्फ मंत्रों का जब करें। मंत्र स्रोत का जब करें। यानि ग्रंथों को पढ़ें। हालांकि दोस्तों आपको बताते हैं ये सूर्य ग्रहन भारत में नहीं लगेगा। इसलिए इसका खुशनसीब और भाग्यशाली रशिया जिनको भगवान भोलेनाद जी के आशीरवाद से आठ अप्रेल सूर्य ग्रहन के बाद माला माल करोड़पती बनने से कोई नहीं रोक सकता। इन राशियों का किस्मत चमक जाएगा। इन राशिय का भाग्य पलट सकता। इस सूर् निर्णय लेंगे उस निर्णय से सिर्फ इनको फाइदा पहुंचेगा। करियर कारोबार में अचानक से इनको उन्नती देखने को मिलेगी। हिंदू पंचांग के अनुसार अब इन राशिय वालों को इस सूर्य ग्रहन के बाद करोड़पती बनने से कोई भी नहीं रोक इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे कि 8 अप्रेल को पढ़ने वाला सूर्य ग्रहन कितने बजे शुरू होगा, कितने बजे खत्म होगा, सूर्य ग्रहन के दौरान, सभी राशे वाले वह कौन से ऐसे चोटे से उपाय कर सकते हैं, जिन उपायों को अगर आप जोति शास्त्र के अनुसार कर लेते हैं, तो ना केवल आपको अपने जीवन की समस्त प्रकार की परेशानियों से मुक्ति मिल सकती है, बलकि आपके जीवन में आपको सुख सम्रिद्धिधन दौलत ऐश्वर्य की प्राप्ति हो सकती है, फिर हम आपको इस वीडियो में कि सूर्य ग्रहन के दौरान वह कौन सी ऐसी गलतियां हैं, जो आपको भूल कर भी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि जाने अन जाने अगर आप यह गलतियां कर देते हैं, तो आपके जीवन में आपको दुख परेशानी दरिद्रता का सामना आने वाले समय में जरूर करना आपके उपर किसी ने काला जादू करवा दिया है, या आपकी कैसे भी परेशानी हैं, अगर आप जोतिश शास्त्र के अनुसार सूर्य ग्रहन के दौरान कोई भी उपाय करेंगे, उस उपाय का आपको लाभ जरूर मिलेगा, और आपको अपने जीवन की समस्त प्रकार की परेशानियों से जरूर मुक्ति मिलेगी, और वह सारी जानकारी, आज की इस वीडियो में हम आपको एक-एक करके बताने जा रहे हैं, फिर हम आपको इस वीडियो वीडियो में बताएंगे, और वैवाहिक जीवन भी खुश्मन वाला है, लेकिन फिर भी मित्रों के साथ मन हो सके, उतना जाब करिए दोस्तों, आपको इस समय और कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ मंत्रों का जब करें, मंत्र स्रोत का जब करें, यानि ग्रंथों को पढ़ें, हालांकि दोस्तों आपको बताते हैं, ये सूर्य ग्रहन भारत में नहीं लगेगा, इसलिए इसका सूतक भारत में नहीं लगेगा, लेकिन आप लोग ग्रहन के दोरान, ये जो सावधानिया हमने बताई हैं, इसको जरूर ध्यान रखिएगा, और कोई घबराने वाली बात नहीं है, इस ग्रहन का सूतक काल भारत में मान्य नहीं होगा, दोस्तों तो दोस्तों, ये थी कुछ खु इन राश्य वालों के जीवन में धन की वर्षा होगी, इनके जीवन में धन आने के रास्ते खुल जाएंगे, इनके जीवन में जो धन आएगा उसमें व्रिद्ध होगी, अब ये राश्य वाले सूर्य ग्रहन के बाद जो भी निर्णय लेंगे, उस निर्णय से सिर्फ इन को उन्नती देखने को मिलेगी हिंदू पंचांग के अनुसार अब इन राश्य वालों को इस सूर्य ग्रहन के बाद करोड़ पती बनने से कोई भी नहीं रोक पाएगा इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे कि आठ अप्रेल को पढ़ने वाला सूर्य ग्रहन कितने अस्त प्रकार की परेशानियों से मुक्ति मिल सकती है बलकि आपके जीवन में आपको सुख सम्रिद्धिधन दौलत एश्वर्य की प्राप्ति हो सकती है फिर हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि सूर्य ग्रहन के दौरान वह कौन सी ऐसी गलतियां है जो आपको भूल कर भी नहीं करनी चाहिए क्योंकि जाने अन जाने अगर आप यह गलतियां कर देते हैं तो आपके जीवन में आपको दुख परेशानी दरिद्रता का सामना आने वाले समय में जरूर करना पड़ेगा दोस्तों मान लीजिए आपके जीवन में धन आना बंध हो गया है आपक जास्त्र के अनुसार सूर्य ग्रहन के दौरान कोई भी उपाय करेंगे उस उपाय का आपको लाभ जरूर मिलेगा और आपको अपने जीवन की समस्त प्रकार की परेशानियों से जरूर मुक्ति मिलेगी और वह सारी जानकारी आज की इस वीडियो में हम आपको एक-एक करक बताने जा रहे हैं फिर हम आपको इस वीडियो वीडियो में बताएंगे